हेलो दोस्तों वेलकम दो इंगलिश दोगों दोस्तों अभी हम कल्चरल डाइवरिसिटी लिंग्रिस्टिक प्लॉरेलिटी एंड लिट्रेरी ट्रैडिशन से इंडिया इस बुक को पढ़ रहे हैं इस बुक के ऊमन्स पेक इस यूनिट का फर्स चाक्राज हम पढ़ने जा रह था कि फ्लावरिंट्री एक हाइली सिंबॉलिक कथा है इसे अगर हम कहें तो एक फोक टेल है अभी फोक टेल का मतलब होता है लोक कथा अब लोक कथा इसका मतलब क्या हुआ कि इसके कई सारे अलग-अलग वरजन हो सकते हैं जैसे कि हम रामायम की किस्से में अगर दिखें तो रामायम के लगवक सो के करेब अलग-अलग वरजन है तो हो सकता है कि फ्लावरिंट्री यह जो कहानी आज हम पढ़ने जा रहे हैं इसके भी कई सारे अलग-अलग वरजन हो और इस चीज को एक है नामनोजन यह भी मानते हैं लेकिन यहाँ पे जो हम कहानी पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों एके रामनोजन ने इस चार्टर को दो हिस्सों में डिवेड किया हुआ है क्योंकि यह सिर्फ एक कहानी नहीं है बलकि यह एक लिटरी वर्क है तो इस वर्क में हम देखेंगे कि फर्स सेक्शन में इस फूक्टिल को हम एक बारीकी से पढ़ेंगे कि आख इस सिंबोलिजम के उपर हम गहराई से डिसकुशन करेंगे तो शुरुआत करते हैं इस फूक्टिल से दोस्तों यह जो कहानी है यह कहानी है एक यंग लड़की की एक नौजवान योती की यह कहानी है जो एक राज्य में रहती है अब यह कहानी उस दमने की है कि जब राज نी लड़की ती उसकी शादी हो चुकिए ती अभी जो नाौजवान लड़का यानी की राजकुमाद है वह और उस राजकुमार की बहन ये दोनों अविवाहित तो अब उसे राज्य में एक गरिक परिवार में दो लड़कियां रहती थी और ये लड़कियां अपने मां के साथ रहती थी अब हमें ये रिजन ने पता कि उनके पिता के साथ क्या हुआ लेकिन इस कहारी में कहें भी उनके पिता का हमें उल्लेक देखने को नहीं मिलता अब यह जो परिवार है यहाँ पर क्योंकि दो लड़किया है और अकेले अवरत के उपर इन दो लड़कियों की जिम्मेदारी है तो ऐसे में वो जो बुजरूर महिला है वो काफी महनत करती है अपने लड़कियों की परवरिश में वो बहुत महनत कर रहे होती है और यही चीज इ इन दो लड़कियों में से जो छोटी लड़की होती है, जो कि इस कहाली की मुख्य पात्रा और एक हिरोईन है, वो छोटी लड़की एक दिन अपने बड़ी बहन से कहते हैं, कि बहन में देखती हूँ कि हमारी मां हम दोनों की परवरिश के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करत हैं, बहुत ज़्यादा संगर्श करती हैं, और क्यों ना हम उसकी कुछ मदद करें, तो इसके लिए वो कहते हैं, कि मैं एक फ्लावरिंग ट्री में तबदिल हो जाओंगी, और जब मैं एक फ्लावरिंग ट्री में फूल देने वाली बड़े से व्रक्ष में तबदिल हो ज सकते ना टूटे, साथी साथ जो डालिया, जो टहनिया है, वो टहनिया ना टूटे, और उसके बाद फिर से एक बार जब तुम ये पूरे फूल तोड़ लोगी, तो हम उन फूलों को राच्चे में बेड़ सकते हैं, और इस से हमारी मा की बहुत ही मदद हो जाएगी, कहना कहीं हम उनका हाथ बटा पाएंगी, तो जब इस तरह से छोटी बहन कहते हैं, तो बड़ी बहन कहते हैं कि लेकिन ये कैसे हो सकता है, तो फिर छोटी बहन उसे पुरा एक्स्प्लेन करते हैं कि वो एक दो पीच्चर्स, यानि कि दो पानी के घड़े, दो पानी के मटके ला देना और फिर मैं एक बड़े से विशालका है फूल देने वाले प्रिक्ष में तब दिल हो जाओंगी तुम जैसा मैंने कहा था उसी तरह से फूल तोड़ लेना और जब तुमारा फूल तोड़कर हो जाए तो उसके बश्चा तुम दूसरा जो घड़ा है वो घड़ा मुझ अगर में जाड़ो लगाते साब सफाई करते हैं उनके आगर में एक और पेड होता है उस प्रेण के नीचे चोटी बहन जाकर बैट जाती है और जैसे कि उसने इक्सप्लेंड किया था वो ध्यान करते हैं और बड़ी बहन उसके ऊपर एक घड़ा पानी डालते देती हैं औ और जब वो काफी सारे फूल तोड लेती है तो फिर से जो दूसरा बचा हुआ घड़ा था वो घड़ा उस ब्रिक्ष पर डाल देती है और फिर से छोटी बहन वापे बहन के तरह यानि इंसानी रूप में आ जाती है और अपने बालों में जो पानी छिटका गया था वो पान एक सूपर पावर कह सकते हैं सूपर नैच्छरल पावर है जिससे वो एक वरक्ष में बदल सकती है लेकिन कहानी में कहीं भी हमें ये एक्स्प्लेन नहीं किया रहा है कि आखिर वो क्या वज़य है या पिर किस वज़य से इस लणकी के पास ये सूपर पावर आती है तो पहन उन फूलों को बेचने के लिए राजय में निकल पड़ती है वो चिलाती रहते फूल ले लो फूल ले लो फूल किसे चाहिए फूल ले लो और इसी तरह से वो राजय में निकल पड़ती है और वहाँ पर जब वो राजा के राज महल के सामने से गुजर रही होती है तो रौण की जो छोटी बेटी होती है वो बेटी देखते हैं माहा inomजस में देखो नड़की कुछ बेच रही है किप fundament बने norm उसे में फूल तो लड़की चैन्यक्त reality कि ये वरावत अरीज़कीतायता है रूपए देती है और वो सारे फूल रानी रख लेती है कुछ इसी तरह से अगले पाँच दिनों तक ये कारेटरम चलता रहता है और पाँच दिनों में पाँच हैंडफूल अग कोईंस यानि पाँच मुट्टी में बैटे इतने कोईंस अब ये दो लड़कियों के पास जम कि अगर मां को ये पैसे दिखाएंगे तो मां को डाउट आ सकता है मां पर भुश्ण कर सकती है वो पूछे कि कैसे पैसे हैं कहां से पैसे हैं तो कहीं नखें मां पर असमंजस्वाली परिस्तिती आ जाती है और दोनों लड़कियां आता है कि वो इस सिग्रेट को छुपा क रखेंगे कुछ और दिरों तक और जब खूब सारे पैसे आ जाएंगे तब अपनी मां को बता देगी तो फिर ये जो पांच दिरों का घटना करम चल रहा होता है इसी दवरान हर रोज ये फूल राजमहल के अंदर जा रहे थे तो वहीं उसी समय पर जो राजकुमार होता है वो राजकुमार भी इन खूबसूरत फूलों को देखता है और उसके मन में एक जिग्या सा पैदा होती है वो कहता है कि इस तरह के फूल मैंने राज्य में कहीं और नहीं देखे हैं आफिरे कौन सा पेड़ है जिस पेड़ पर इस प्रकार की खूबसूरत से फूल जाता है और जब एक बार उसके घर को देख लेता है तो अगली सुबह वो इन लड़कियों के सीक्रेट को भी जान जाता है कि आखिर जो छोटी बहन है जो छोटी लड़की है वो किस तरह से लड़की से एक फूल देने वाले व्रेक्ष में तब्दिल हो जाती है और फिर स वो कहीं न कहीं हो सकता है अपने दोस्त के साथ मिलकर और प्लानिंग करकर वो अपने माबाप से बात करना बंद कर देता है अब इस तरह की घर्टना अक्सर जब हम पुरानी कहानिया पड़ते हैं तो उसमें भी हम देखते हैं जहां पर कोपा ग्रहा हुआ करता था कोपा राजा से असंतुष्ट है राज मरिवार में से वो उस कोपा ग्रह में चला जाता है और फिर जब राजा को पता चलता है कहां मेरी रानी मेरा बेटा मेरी लड़की कोई तो भी कोपा ग्रह में गया है तो उनकी क्या परेशानी है क्या दुख है उसको जानने के लिए राज उनके पार जाता है, कहिना कि उस दमाने के सत्या जहा के रूप में हम इसे देख सकते हैं, तो जो राज सुमार है वो दुखी होता है, और अभी राजा और राणी दोनों को भी समझ में आता है कि आखिर क्या प्रॉब्लम है, तो दोनों भी उसके पास जाते हैं कि बताओ क्य दिकत है, आखिर तुम चाहते क्या हो, तो ऐसे में वो लड़का रिवील करता है, कि वो उस पर्टिकिलर लगकी से शादी करना चाहता है, अब जब इस तरह से बात हो चुके हैं, तो यहाँ पर राजा वो लड़कियों की मा को अपने पास बुलाता है, बुलावा भेजता है, अब जैसे ही वो गरिब बिचारी मा, राजा के सामने आकर खड़ी होती है, तो वो कापने लगती है, क्योंकि उसने यह समझ में नहीं आता है कि ऐसा क्या हो गया, क्या मुझे कोई गंटती हो गया, क्या मुझे कोई दंड दिया जाने वाला है, ऐसे कुछ खैलों से उस गहिना वहाँ पर कुछ भी नहीं बोलते हैं वापस जाती है, और जैसे ही ओ घर पे जाती है, अपने दोनों ही लड़कियों को वो पीटने लगती है, और ओ कहते हैं, आखिर राजा कोई पता कैसे चला कि मेरे घर में दो लड़किया है, और आखिर उसे हमारे परिवार के पता है कैसे चला तो कहीं न है उसके मन में यह डाउट आता है की कहीं श्री लर्हा बाहर भूम्र रही है यह तो यहीन रिजन है कि राजा मेरे लणकिंगायों की यह जाएं maior आपने इस डाउट कि चल के इन वह पीट देती है अब जब मा इस तरह से पीटती है तब आखिरत में जाकर वो जो लड़किया है वो कह देते हैं कि देखो मा हुआ ऐसा था कि पिछले हपते से मैं एक फूल देने वाले व्रिक्ष में तब्दिल हो जाती थी और फिर बढ़े बहन जाकर उन फूलों के बेश देती थी तो हो सकता है कि इसी वज़े से उन्हें पता चल गया होगा कि यहाँ पर दो लड़किया रहती है तो अब यह सुनके वो मा और गुस्ते में आ जाती है और फिर से पीटने लगती है और वो कि यह क्या नॉनसेंस है यह फूल देने वाले व्रिक्ष में पत्दिल होना यह क्या बात है तुम क्या मुझे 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 समझती हो और जब मात को अभी डाउट आने लगता है कि जरूर कुछ न कुछ काला है हो सकता है मेरी लड़किया बुरी संगत में पड़ गई है या फिर वैश्या वेवसाई या फिर कुछ गलट ठंदे करने लगी है तो इसी डाउ अभी मुझे तुम पेड बनकर दिखाओ और फिर अपनी मा की इस क्वेश्चन को आंसर करने के लिए और उसके डाउट को कम करने के लिए छोटी लड़की फिर से एक बार फूल देने वाले वरिक्ष में तब्दिल हो जाती है रुपांतलित हो जाती है दोस्तों अभी जब इस तरह से आपर डिसकेशन होता है तो फिर अगली सुबह फिर से एक बार राजा मा को बुलाता है और कहता है कि बताओ कब हम शादी कराएं तो मा तो बहुत खुश होगे क्योंकि कहिना कहीं उसे लगते हैं कि यह जो लगकी के पास विशेश पावर है यह अपने किस से जल्दी इसकी शादी हो जाए और मेरा पिछा छुटे तो कहिना कहिं हो कहते हैं कि आप जब चाहो तब शादी करा देंगे और फिर एक भविवे से मंदप का उलेख इस कहानी में किया गया है उस उलेख के साथ हमें बताएं कि भविवे सरूप में उनकी शादी की जाती है जब शादी हो जाती है तो लड़का लड़की दोनों को अपने अलग कमरे में अपने अलग रूम में उन्हें छोड़ दिया जाता है जहां पर वो रहते हैं लेकिन पहली रात बीच जाती है उन दोनों के बीच में ना कोई डिसकशन होता है नहीं कोई गतिविदी होती ह दूसरी भी राख ठीक उसी तरह से शांती-शांती से चुपी-चुपी से बेच सी जाती है जब तीसरी राख आती है तो लड़की अपने मन में सोचती है क्या इसी सूख के लिए राज्तोमार ने मुझसे शादी की इतना घूंड के और फिर इसी चीज़ को वो राज्तोमार को भी कहती है क्या मुझे यही सूख देना चाह रहे थे जिसलिए तुमने मुझसे शादी की है अब लड़का कहता है कि मैंने तुमसे शादी की है लेकिन मैं तुमसे बात तभी करूँगा जब तुम वो करोगी जो मैं तुम्हें कहूँगा और वो अपनी इच्छा जाहिर करता है कि तुम मुझे वो फूल देने वाली रक्ष में रुपांतरित होकर दिखाओ और तभी मैं तुम्हारे साथ बात करूँगा अब लड़की कहते हैं कि मेरे प्रान प्रियव, मेरे बदी, आप जो कहोगी वो में कर सकती हूँ लेकिन मैं एक इंसान हूँ, मैं कोई राक्षे से या फिर कोई देवता नहीं हूँ कि मैं किसी व्रक्ष में तबदिल हो जाओ, मैं भी आप ही की तरह आम इंसान हूँ लेकिन लड़का कहते हैं कि मुझे तुम्हारा रहस्य तुम्हारा सीक्रेट मुझे पता है और मेरे सामने तुम बनो मत अगर तुम मेरे लिए प्रेक्ष में तब्दिल नहीं हो सकती तो फिर आखिर किसके लिए तब्दिल होगी और फिर इस फोर्स के चलते लड़की तीसरी प्रिक्ष में तब्दिल होती है और फिर राजकुमार सारे जितने भी उसे फूल चाहिए थे वो फूल तोड़ लेता है इस बारे भी लड़की पूरी तरह से राजकुमार को एक्स्प्लेन करती है कि जब वो फूल तोड़ेगा तो ध्यान देना पड़ेगा कि कोई पत्ते या थिर कोई ठहनी या डालिया ना पूटे और फिर इसी तरह से साथानी पूरवक सारे फूल तोड़ लिये जाते हैं और फिर से एक बार लड़की अपनी लड़की के रूप में आ जाती है और फिर इसी तरह से अगले चार-ऊश दिनों के इंकर चलता रहता है रात के समय प्रक्षमे तब्दिल होती है फूल तोड़ते हैं फिर वो अपने इस्वागराप मनाते हैं ऐसे चाहपाट दिन होते हैं फिर सुबह जैसे होती है सारी फूलों को खिड़की में से बाहर फेंग दिया जाता है अब यह जो सारे फूल हो सकता है उपर के मंजिला में रह रहे ह जैसे ही नीचे गिरते हैं तो नीचे पहाड जैसा जम जाता है इतने जादा फूल खिड़के से नीचे फेके जाते हैं और फिर जो लड़की है जो राजकुमारी है वो अपनी मा से कहते हैं कि देखो मा भया कितने जादा फूल नीचे फेक रहे हैं लेकिन मुझे एक फू रहस्य जो होता है यह राज़ कुमारी भी पता चल जाता है वो उनकी उपर नदर रखे थे कि एक रंख तो फिर कुछ दिनों बाद जो राज कुमारी है वो अपनी मा से कहते है कि मा मैं और मेरी सहेलिया हम लोग जो술 पर खेलने के लिए जाना चाहा तो राजकुमार यानि उस राजकुमारी के भैया वो कहते हैं कि मेरे उपर नहीं मा जो कहेगी वैसा करो तब लड़कियां पर फिर से एक बार मा के पास जाते हैं कि तुम्हारे पास आती हो तो तुम कहते हैं भैया से पूछो भैया कहते हैं मा से पूछो तुम तो चाहती ही नहीं कि तुमारी बहु मेरे साथ आये तुमारे लिए तो बेटी से ज्यादा बहु भी प्यारी है तो इस तरह से ताना मारते हैं इसके चलते रानी राजकुमारी के साथ अपनी बहु को बाहर जाने के अरुमती देती है और फिर ये लड़की जो कि हमारी नाई का है वो मेरे भया की वाइफ अभी एक फूल देने वाले पेड़ में तब्दिल होकर दिखाएगी और सब ईए लड़की कहते है कि तुम नॉंसेंस हो गया, तुम बिल्कुल भी अकल रही है किया, मैं तुम्हारे जैसे आम इन्साम हूँ, मैं कैसे व्रक्ष में तब्दिल हो सकती हूँ, लेकिन बड़की कहेते हैं क्यां अभी कैसे नातख कर रहे है, सिर्फ अपने लवर्स के लिए और boyfriends के लिए ही तुम पेड में तब्दिल होती हो क्या तो इस तरह से ताना मार देती है तो कही ना कही राजकुमारीक के पास एक सूपर पावर है एक एबिलिटी है जो कि अक्सर maximum आउरदों के पास होती है ताना मारती है और उस ताने के चलते लड़की फिर से एक बार जो कि इस कहारी में चोगी बार है चोगी बार लड़की एक व्रिक्ष में तब्दिल हो जाती है लेकिन जब रुपांतरित होने से पहले लड़की सारी स्ट्रेप्स एक्स्प्लें कर रही थी तो ये लोजोन लड़किया और राजकुमारी उनकी बातों को ठीक से नहीं सुनते हैं और वो आधा आधोरा ही पानी उसके शरीर पर छिड़ते हैं इस वज़े से उसके लड़की के शरीर के कुछ अंग इंसानी रह जाते हैं और कुछ हिस्से फूलों वाले यानि कि वरिक्ष के हिस्से बन जाते हैं और फिर जैसे ही वो तोड़ती है तो जंद बाजी में लालश के साथ तोड़ती है तो उसके पत्ते तूट जाते हैं कुछ टहनीया मूर जाती है तूट जाती है और फिर आचाने से वो देखते हैं कि अभी बारिश का मौसम बन रहा है तो जन्द बाजी में फिर से एक बार जो दूसरा घड़ा था वो घड़ा यहां वहां उस लड़की के शेरिर पर डाल देते हैं जो कि अभी आधा वरक्ष और आध्या इंसानी शेरिर होता है तो इसके चलते यह जो भी सेक्रेट यह जो कि पवित्र प्रोसेस थी वो प्रोसेस खेक्षित पूरी नहीं हो पाती और अब लड़की एक वस्तु की तरह सिर्फ जिसके पास एक खुबसुरत सा जहरा है और बाकी इंसानी शेरिर है लेकिन हाथ पर नहीं है यानिकि जिसे हमें एक लड़की बारिश होती है तो वो भैकर नाली में चली जाती है बहते बहते इसी एक मोड पर जाकर वो अटक जाती है जैसा कि अक्सर बारिश के समय में हम देखते हैं जो कच्रा होता है वो कच्रा किसी एकाने मोड पर जाकर अटक जाता है पानी के साथ तो ठीक उसी तरह से किसी वस्तू या सामान की तरह ये लड़की किसी एक नाली में एक नदी के किनारी पर जाकर अटब जाती है और यहाँ पर ये लड़की अभी इंसान से एक वस्तू या फिर एक थील में तब्दील हो जाती है यहां से उसकी बुरी दश्या या फिर बुरा समय शुरू हो जाता है दोस्तों अब जब यह लड़की इस तरह से तब्दिल हो जाती है तो अगली सुबह जहां पर वो अटकी पड़ी होती है उसे के आस्पास से साथ आठ बैल गड़िया जा रही होती है अब जो पहली बैल गड़ी वाला वेक्ति है वो सुनता है कि अब किसी इंसान के कराने की चिलाने की दर्ग से कराने की आवाज है लेकिन वो कहता है कि मुझे कोई प्रॉब्लिम नहीं चाहिए तो वो जल्दी से आगे निकल जाता है बाकी के लोग पे ऐसे ही निकल जाते है लेकिन जो सबसे आखरी बैल गड़ी वाला वेक्ति होता है वो सोचता है कि अब हो सकता है कोई इंसान हो और उसे मदद की आऊशकता हो ऐसे में वो जाता है तो देखता है कि यहाँ पर बिना कपड़ों के एक महिला की शेरिम से दिखने वाली एक वस्तू है जिसके अंदर जान है जीवित है और वो उसकी मदद करने के लिए अपना तर्बन यानि अपनी पगड़ी छुड़ा कर उसके उपर उसे घंद देता है जिससे कि उसकी लाग बचाई जा सक जो अगला शहरे वहां तक उसे ले जाता है और वहाँ पर एक चवराहे पर वो उसे रख देता है और कहता है कि तुम मरोगी नहीं कोई ना कोई तुमे खाना देगा तुम मरोगी नहीं और फिर वो आगे चला जाता है अब सईयों की बात यह होती है कि जिस नगर में उस ल अब इसे दोरा पूरी कहानी राजकुमार की उपर शिफ्ट हो जाती है अब जब लड़की जो कि अपनी नाई का है गायब हो जाती है तो उसी दिन शाम को राजकुमार रानी के पास जाकर कहता है कि मा मेरी बीवी राजकुमारी के साथ खेलने गई थी लेकिन वापस नहीं आई है तो यहाँ पर बहुत ही चालकी से रानी कहते हैं कि मुझे तो लगा कि वो तुमारी बेट रूम में है और कहीं ना कहीं लड़के को अंदेशा हो जाता है कहीं ना कहीं उसका सिक्स तेंस उसे कहता है कि मेरी बीवी के साथ जरूर कुछ गलत हुआ है वो उसे मैले कपड़े पहण कर वह नगर में यहां-间लता है कहें ना के उसका मालसी संथिलन बिगल जाता है और जन्व cotton पूरी तरे से चिन विचिन अवस्था में है अब यह सईयों की बात कहो कि दोनों एक ही शहर में आजाता है तो सबससे पहले हम कहाने हैं करेंगे इस लड़की की उसी शहर में उसकी जेठानी नहीं कहते हैं जो भी नाता रहता होगा उसी के पती की बड़ी भहन उसी शहर में रहती है तो जब वहां पर उस वो उस बहन के राज बहन में काम करने वाली दासियां उस लड़की को देखते हैं तो वो कहते हैं कि इस लड़की का चहरा आपकी आपके बहन की वाइब से बहुत ही मिलता जुरता सा है तो एक बार आप नीचे देखो खिड़की में से जहांकर तो नीचे जहांकर देखते हैं तो सोचते हैं कि हाँ इसका चहरा मेरे भा कहते हैं कि देखो ना यह कितनी खुबसूरत है उसे अंदर लाने दो तो इस बार हो कहते हैं ठीक है उसे तुम अंदर ले आओ लेकिन तुमारे काम की उपर कोई भी फरग नहीं पड़ना चाहिए दोस्तों अब किसी ना किसी तरह से यह लड़की अपनी भाई की भहन के घर म सामने आ जाता है और फिर से एक बार उसे वहां की दासियां देखती है और जाकर अपनी मालकिन को कहती है कि देखो है आपके भाई की तरह देखने वाला एक इंसान बहार बैठा है तो देखती है तो वह कहती हो बहचान जाती है कि हाँ इसका चेहरा तो मेरे भाई की तरह ह तो वो कहते हैं कि दासियों जा और उसे लेकर आ तो यह दासियां जाती है और राजकुमार को कहते हैं कि आपको राणी बोला रहे हैं तो राजकुमार घुसा हो जाता है कि क्यों बोला रही है मुझे मैं नहीं आओंगा लेकिन जब बहुत बिंटी करती है तो राजकुमार उस महल में चला जाता है अब यहाँ पर हमें treatment का भी difference देखने को मिलेगा कि जब दास्कियों ने महिला के बारे में बताया था कि यह आपके भाई की पत्नी की तरह दिख रहे तो उस लोग उसे किस तरह से treat किया गया उसे कुछ importance नहीं दिया गया जबकि वो खुद एक महिला ह वो होते हुए भी दूसरी महिला को importance नहीं दिया लेकिन दूसरी case में जब यह बताया गया कि आपके भाई की तरह दिख रहा है तो उस वक्त उसे आदर के साथ घर के अंदर बोलाया गया तो यह कहिना कि mentality का difference हमें यहाँ पर देखने मिलता है अब जब भाई महिल के अंदर आ जाता है तो भहन कोशिश करते हैं कि उससे बात करें बता है कि उसको क्या परिशानी है लेकिन वो कुछ भी जाया नहीं करता है बलकि वो शांत-शांत सा रहता है अब उसकी शांती को कम करने के लिए वो सोचते हैं कि चलो मैं दासियों को बेचती हूं तो हर एक दिल वो वो खूबसूरत सी दासियों को उस राजकुमार के महल में उसके कमरे में शेयन खक्ष में बेचती है लेकिन राजकुमार ना उनसे बात करता है ना ही उन्हें हात लगाता है चाहे वो जितनी ही कोशिश कर ले अब जब इस तरह से साथ राते बेच जाती है तो इस सारी प्लासिया है वो मिलकर प्लान करती है कि यह जो खूबसुरत से चहने वाली यह लड़की जो कि राजकुमार के ही बीवे लेकिन उन्हें भी पता नहीं है क्यों न इसी को हम उसकी बेडरू में रख दे अपने इस बात को उसकी बहन को भी बताती है लेकिन बहन इस वक्त अन् लगड़ी के ही हाथ होते हैं उनी हाथों से उसके पैर दबाने लगते हैं तो कहीं न कहीं जैसे उसका स्पर्श होता है तो राजकुमार समझ जाता है कि यह मेरी ही बीवी है और फिर जब वो देखता है गवर से तो समझ जाता है कि यह यकीनिल उसकी बीवी है उसके बाद तक कोई आवाज नहीं थे वो सिर्फ वस्तु थी लेकिन जैसे ही अपना पती उसे कुछ पूछता है तो अचानक से उसमें जान आ जाती है कहीं ना कहीं उसमें धहरे आ जाता है तागत आ जाती है और अपनी सारी आप बेती वह अपने पती को सुनाती है और फिर फिर से एक वहां तो ढटिंगे कोषिश कर सकते हैं हैं फिर से एक बार तुम पानी लेकर आो जो पानी लाओके तो ऐसे लाना पानी कि तुम्हें नाखुन उस पानी को नाच हुए और हैً कि지가ए पेड में तादिल वो जाओं की, तो जहाँ जहाँ पत्ते टूटे हुए हैं, जहाँ जहाँ डालिया, टहिनिया टूटी हुए हैं, उनको सिर्भा करने की कुशिश करो, उन्हें बांदो, उन्हें जोड़ो, ऐसा करो, और फिर से एक बार मेरे वेपर पानी छलगतो, तो इस पाच्वा टाइम में जब रुपांतरित हो रही है इस वह अपनी मंजी से होती है अपनी जरूरत के चलते रुपांतरित होती है और फिर से एक बार कहानी पूरी तरह से पॉजिटिव हो जाती है और उसके सारे दुप दर्द भी खतम हो जाती है अब जब वहाँ पे राच्वार की बहन को पता चलता है कि ये तो वास्तरिक में अपने उसके भाई की ही बीवी है तो उन दोनों का आदर सतकार करती है उनको खानपांग करती है महमान नवाजी करती है और कुछ दिनों के बाद बहुत सारे गिप्स के साथ उन्हें अपने राजय में वापस रवाना कर देती है जब ये दामपत्य वापस अपने ही राजय में आते हैं तो राजा से पूरी कहानी बताई जाती है कि किस तरह से राजकुमारी ने उसकी बीवी के साथ जाती की तो इस बात को सुनने के बाद जो राजा है वो अपनी ही पुत्री को, अपनी बेटी को सजा देता है कि इसे उबलते हुए तेल में डाल दिया जाए और कही न कही जो गलत काम करने वाली राज़कुमारी है उसका अंत गलत होता है ऐसा दिखाया गया है दोस्तों अब ये तो हुई कहानी अब आगे बढ़ते हैं और इस कहानी में जो symbolism छुपा हुआ है वो symbolism को जाते हैं सबसे पहला symbolism यहाँ पर हम देखेंगे जो flowering है फूल देना एक फूल देता है यह पेड की creativity है ठीक उसे तरह से एक महिला के अंदर भी एक natural creativity है इस creativity को symbolic way में हमें flowering tree के भूप में दिखाया गया है दोस्तों एक अन्यवी चीज है कि कंदरा language में जो menstruating women's होती है जो जिन women's का period चल रहा होता है उन्हें pushpavati का मतलब होता है फूल देने वाली यहां पर फूल वाली तो यहां पर कहीं न कहीं फूलों के यह जो flowering tree यह जो symbolic word यूज किया गया है यह पूरी तरह से सत्य सावित होता है next है यहां पर जो ecology और conservation का एक theme यहां पर हमें देखने को मिलता है जब भी लड़की tree में तबदिल होती है तो हर बारी वो सबको आगा करती है सबको बताती है कि तुम मेरा ठीक से खया रखो जब तुम मेरे उपर पानी डालोगे तो पूरी तरह से पानी डालना और जब तुम फूल तोड़ोगे तो सिर्फ फूल तोड़ना बाकि मेरे पत्ते और ठहिनियों को हाम मत करना हमारी ecology भी तो यहीं कहती है कि इंसामों तुम लोगों को जितना फल चाहिए पूल चाहिए वो ले लो लेकिन पेडों को मत तो पेडों को नुकसान मत पहुचाओ तो कहीं नेजर्के साथ कुरूदानी के साथ पेश आया जाए इस चीज़ को हमारे सामने दिखाता है दोस्तों इस कहानी में हमारी कहानी की नाईका जो लड़की है वो पाँच बार लड़की से फूल देने वाली एक व्रेक्ष में रुपांतरीत होती है लेकिन इए पाच बारी में से केवल पहली और अंतीम बार वो अपनी इच्छा से रुपांतरीत होती है पहली बार जब वो अपनी मार को मदद करना चाहती है इसलिए फूल टूटे इसलिए वो रुपांतरीत होती है यह चीज हमें महीलाओं के आम जीवन के बारे में बताती है कि एक आम महीला अपनी इच्छा से कम भी जीती है वो society के pressure के चलते अपने husband अपने परिवार के pressure के चलते अक्सर forcefully उनसे काम कराया जाता है चाहे उनकी इच्छावों ना हो तो इस चीद से हमें ये सीख लेने हैं कि हमें महिलाओं के ब्रति सेंसिटिव रहना है हमें उनकी समझ्याओं को समझ ना है और जो इस इंपोर्टन ट्वेस्टिन इस चाप्टर में पूछा वे आ है वो ये है कि आखिर एक महिला कहां पर सुरक्षित है दोस्तों एक महिला जब वो अपने मा के घर में थी उस वक्त तो सुरक्षित थी जब वो अपने बती के साथ उसके महल में आई तब वो सुरक्षित थी लेकिन वहाँ पर भी वह ज़्यादा सुरक्षित नहीं थी क्योंकि उसका बती उसे हर रोज रात को अपना सिक्रेट रिविल करने के लिए फिर एक पेड में तब्दिल होने के लिए मजबूर करता था और जब वह उस तरह से तब्दिल होगी अपने राजकुमारी के कहने पर पेड में तब्दिल होए उस वक्तों सबसे डेंजर में आगए और फिर उसके साथ बहुत ही गलत हुआ उमन्स वन्दी विलेटी दोस्तों अब यहाँ पर हम यह दिखाए गया है कि हर बार जब भी लड़की फूल देने वाले व्रिक्ष में तब्दिल होती है तो कहती कि मेरे साथ तुम बहुत सावधानी से पेश आना में पुष्ट पुवती कहा जाता है तो इस थीम को हम डारेक्टली पोरिलेट कर सकते हैं जो महिला ही होती है जब उनकी मासिक टाइम आ रहा होता है जब उनकी पिरेड्स आ रहे होते है उस टाइम पर वो सबसे जादा वल्मुरेबल होती है physically और emotionally भी अगर हम देखें emotionally वो stress out होती है physically वो कमजूर हो जाती है तो ये वो समय है जो वो सबसे गादा vulnerable है इस चीज़ को भी हमें इस कहानी में दिखाया गया है और ये भी समझाया गया है कि इस समय में महिलाओं के साथ बहुत ही साउधानी के साथ हमें बरताव करना है next है rest with woman's special gift दोसको लड़की के पासे special gift है कि वो फूल देने वाले व्रक्ष में तबदिल हो सकती है लेकिन यहीं उसका special gift उसके जिवन का सबसे बड़ा अभिशाप भी बन जाता है क्योंकि इसे special gift के चलते उसे बगीचे में जाकर एक पेड में तबदिल होना पड़ता है फिर वो एक महीला से एक वस्तू की तरह एक कमोडिटी की तरह उसे पेश आया जाता है और फिर उसके जिवन में बहुती बुरे दिना आ जाते हैं तो जो उनके पास special power है तो इस महीला के पास अगर हम देखे तो उनकी खुबसूरती उनकी सादगी यह चीज़े उनकी special gift है तो कहीं न कहीं यही चीज़े उनके लिए एक risk का भी कारण बन जाती है तो इन चीज़ों को आखेर इस कहाने की रूप से क्यों बताया जा रहा है इस चीज़ को हमें समय ना है दोस्तो एक folk tale है यह एक folk tale है जो कई सालों से सभीयों से गाओं गाओं में महीलाएं महीलाओं के बीच में बैठ कर उन्हें कहाने की रूप से बतात रही है तो वो यह चाहती है कि महीलाओं अपने special gift को thought fully use करें और वो यह समझे कि जब उनकी periods आ रहे होते हैं वो बहुत vulnerable होते हैं ऐसे कई सारी चीज़े अपनी शेरिर को लेकर उनकी understanding बढ़े यह सारी चीज़े उन्हें समझ में आए इसलिए उन्हें यह चीज़े कहाने के रूप में बताई जाती है next symbolism है forced to become tree in wrong place दोस्तों एक tree कहां पर tree होता है जो tree होता है वो घर के अंदर तो नहीं होता ना लेकिन जब अपने नाइका की शादी हो जाती है तो वो कहता कि तुम bedroom में मेरे लिए ट्री बन जाओ तो कहीं ना कहीं यह उसके जगए ही नहीं है तो यहां पर हमें दिखाया जा रहा है कि हर एक चीज का एक स्थान होता है और गलत स्थान पर आप गलत चीजे करोगे तो हो सकता है इसका असर आगे जाकर गलत होगा साथी साथ यहां पर अकम और पूरम इस संगम literary concepts का ही हमें एक introduction दिया गया है अब इस चीजों के उपर हम यहां पर जाला विस्तार से बात नहीं कर पाएंगे लेकिन अकम का अलत होता है internal अब अकम कही ना कहीं हमारे दिल की सोच, समझ, प्यार और internal चीजों के बारे में बात करता है और पूरम कही ना कहीं external चीजे फिर उसमें युद्ध हुआ, भैस होई, लड़ाई होई सारी जो external चीजे हैं उसके उपर पूरम बात करता है तो यहां पर कहा जा रहा है कि जो पूरम चीज है, जो ट्री है वो इस पूरम अबजेक्ट है उसे अकम यानि इंडोर्स जब आप लानी के कुशिश करते हैं, तो वो एक प्रॉब्लेम है, निक्स और लास्ट की थेल्म हमें यह आपर देखने को मिलेगी कि दोस्तों, इस कहानी में जो नाइका है, वो फिर से एक बार आपने वास्तवी कुरूप में कब आती है जब वो अपने पती को बात करते हैं, अपने पती को बता दे कि मेरे साथ ऐसा ऐसा हुआ, तो अभी तुम क्या करो, मेरे उपर फिर से पानी डालो मेरे सारे टूटे हैं पत्तों को जोड़ो, मेरी टहिनियों को तुम सीधा करो तो यहाँ पर यह हड़, जब उसका पती, उसकी बातों को सुनता है, तब जाकर महिलाय की समस्याएं खत्म होती है तो यहाँ पर importance of being heard, कि महिलाओ को सुने जाने की बहुत जादा जरूरत है, यह important symbolism हमें यहाँ पर देखने को मिलता है अब कहें रखें, जब हम next chapter, चंद्रवती रामयना पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी हमें यह फील बहुत उजादर होकर देखने को मिलेगी, कि जो सीता है ना, या चंद्रवती रामयनों को सीता ना कहें, वही सही रहेगा, जो सीता है ना है यह सीता की कहानी है, और सीता की कहानी भी जन्मानस तर पहुचे, वह पहुचाने के लिए सीता याना, यानि चंद्रवती रामयना लिखा गया है, तो आपके लिए भी यह आपर एक important lesson यह कहानी छोड़ कर जाती है कि आपके परिवार में जो महिला है आपकी माह है, आपकी बहन है आपकी बतनी है, उनको सुनने की कोशिश करें, जब आप उनकी परेशानियों को सुनेगे तो उनकी परेशानियों अपने आप ही खतम हो जाएगी, जारा action की जरुरत नहीं है, उन्हें सुनना सबसे ज़्यादा जरूरी है दोस्तों, मैंने विस्ता से इस चाप्टर को पढ़ाया है कोशिश की है कि इस चाप्टर से जितने भी सवाल आए आप उन्हें अच्छे से स्वाल कर पाओ उमिद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा के लिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में जब हम चंदरभुती रामायना पढ़ेंगे टेक केर